ट्रेडर्स एक बाइंग अपॉर्चुनिटी दिख रही है, बाय कर देंगे 66 पे। सेटअप बहुत सिंपल है ट्रेडर्स, अराउंड 900 के आसपास मैं अपना स्टॉप लॉस सोच रहा हूँ। रिस्क 6000, 6600 या 6700 के आसपास आप समझ सकते हो। 957, 956 के आसपास चल रहा है। So it's our job to keep the stop loss. यहाँ पर हम अपना स्टॉप लॉस लगा देंगे। ये हमने अपना स्टॉप लॉस लगा दिया। कॉस्ट के आसपास ही चल रहा है ट्रेडर्स, 965, 960। स्टॉप लॉस हमने लगाया हुआ है 900 का। रिस्क अराउंड 67 पॉइंट्स की है। और एक चीज़ ट्रेडर्स, <clears throat> मैं ऑलमोस्ट देखिए कॉस्ट के आसपास है ये, तो मैं सोच रहा हूँ टेलीग्राम पे अपडेट करूँ नहीं करूँ। लॉजिक सिंपल है मेरा, आज मैं इसलिए यहाँ पर पहली बात तो ब्रेकआउट है एंड इसके साथ साथ मैं यहाँ पर ये देख रहा हूँ कि 3 बार ऑलरेडी अटेम्प्ट कर चुका है मार्केट 23,000 को ब्रेक करने का। ये अब जो जाएगा, ये टाइम जो अब अटेम्प्ट होगा वो फोर्थ अटेम्प्ट होगा, ठीक है। तो प्रेशर अच्छा खासा अपसाइड मोमेंटम आ सकती है। मैं उस एक्सपेक्टेशन से यहाँ पर ये ऊपर के लेवल से बाय कर रहा हूँ। लेट्स सी, वेट करते हैं। रिस्क हमने छोटी रखी है, टारगेट अराउंड मैं प्लान करूँगा 23,000। अगर हम यहाँ पर फ्यूचर्स के हिसाब से देखें तो रफली टारगेट थोड़ा हम ऊपर का देंगे, which will be around 23,000। एक बार ये आर आर रेशो वाला लगा देते हैं। लॉन्ग पोजीशन ये अपनी एंट्री हुई है 67 पे, ठीक है। स्टॉप लॉस लगाया हमने ये सपोर्ट लेवल का विच इज 900 यहाँ। ऑलराइट, टारगेट मैं प्लान कर रहा हूँ ऑलमोस्ट 23,050 का टारगेट लगाएंगे थोड़ा सा हम, 23,050 का, ठीक है। ये अपना आर आर रेशो है 1.23 का। अब मैं सोच रहा हूँ टेलीग्राम पे अपडेट करूँ या नहीं करूँ, क्योंकि काफ़ी नेगेटिव इम्पैक्ट हो गया, लोग टिप्स की एक्सपेक्टेशन कर रहे हैं। लाइक 90% 95% सब सपोर्टर्स हैं मेरे, बट कुछ ऐसा क्लेम किया जा रहा है कि I am trying to be a mini operator. <clears throat> तो ट्रेडर्स मैं आपको ये बता दूं कि ये इतना बड़ा इंडेक्स है, इसमें इतना वॉल्यूम आता है, यहाँ पर आपको दिखेगा ये देखिए twenty four lakh seventy seven thousand five hundred and fifty, यहाँ सेकेंड सेकेंड्स के अंदर पचास सौ lots buy sell buy sell होते हैं। तो ये इतना बड़ा इंडेक्स है, तो हम इसको इतना इजीली मैनिपुलेट नहीं कर सकते हैं ट्रेडर्स। ये चीज़ को समझो, जो भी नेगेटिविटी आपके माइंड में उसको हटो। यहाँ पर आप आते हो, सीखो चीज़ों में आपको क्या सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, क्या लॉजिक है। जैसे मैंने आपको ये अटेम्प्ट बताया, देखिए ब्रेकआउट सिंपल है ये मेरा, ठीक है, ये आपको ब्रेकआउट दिख रहा है, ये सिंपल सा फंडा है, मैंने ये ब्रेकआउट बाय किया। इसके साथ साथ वैलिड रीजन क्या है मेरे पास यहाँ पर बाय करने का, यहाँ पर देखिए मैं आपको समझाता हूँ। देखिए थर्टी मिनट्स पे आते हैं हम, इसको हटा देते हैं। देखिए यहाँ पर ट्राई हुआ, मार्केट ने 23,000 ब्रेक किया, सस्टेन नहीं हुआ। फिर देखिए यहाँ पर ट्राई हुआ, सस्टेन नहीं हुआ। फिर देखिए यहाँ पर गैप अप खुला था बट सस्टेन नहीं हो पाया। ये फोर्थ ट्राई है, ठीक है। तो यहाँ पर प्रोबेबिलिटी हो सकती है कि वो 23,000 को ब्रेक कर दे, जो इतने इतने टाइम से, और आज एक्सपायरी भी है, तो ये सरप्राइज फैक्टर हो सकता है। ये मेरी कैलकुलेशन है, उस लॉजिक से मैंने यहाँ पर बाइंग की है with the risk of six thousand seven hundred rupees. यहाँ पर करंटली 890 800 के आसपास लॉस चल रहा है। मैं टेलीग्राम पे अपडेट कर देता हूँ कि मैंने ऑलमोस्ट बाइंग साइड लिया। मैं एग्जैक्ट लेवल्स नहीं बता रहा हूँ जानबूझ के, हो सकता है कि उस पर भी फिर कोई क्लेम करे कि आप ऐसा क्यों बता रहे हो क्या। अब मैंने ट्रेड लिया, मेरे ट्रेड लेने के बाद वो 10-15 पॉइंट नीचे ही चल रहा है, तो क्या इसमें मेरा कोई इंटेंशन हो सकता है क्या कि मैं यहाँ से अब आप थोड़े बहुत बाइंग करोगे तो क्या मेरा प्राइस ऊपर आ जाएगा? पहले भी मैं शेयर किया करता था, अगर आपने देखा होगा, तो वो टाइम पे तो स्टॉप लॉस भी हिट होते थे, तो वो टाइम पे क्या था, राइट। तो ऐसा नहीं है सिस्टम, कोई लॉजिक समझो, चीज़ों को क्लेम करने से पहले समझो। ट्रेडर्स देखिए ऑलमोस्ट मैंने अभी जस्ट अभी टेलीग्राम पे अपडेट किया हुआ है ट्वेल्व जीरो सिक्स पॉइंट अभी जो भी आप देख रहे हो, ठीक है। अब देखते हैं कि क्या यहाँ पर मैनिपुलेशन होती है या ये ब्रेकआउट का जो अपसाइड मोमेंटम है उस हिसाब से मोमेंटम अपसाइड आती है। लेट्स सी, मैं जानबूझ के ये क्लिप भी ऐड करूंगा कि कितना फ़र्क पड़ता है मेरे ऐसे लिखने से कि मैं बाय साइड हूँ और अच्छा खासा मोमेंटम आ जाता है, मैं मैनिपुलेट कर रहा हूँ चीज़ों को। 68, 67 के आसपास आया हुआ है, 66। लेट्स सी, चलो किसी ने रीड किया होगा, वो एक मिनट के अंदर, दो मिनट के अंदर बाइंग करेगा, ठीक है। आप टेलीग्राम पे देख लीजिएगा टाइम कितने बजे मैंने अपडेट किया हुआ है। लेट्स सी क्या मैं रियली मैनिपुलेट कर रहा हूँ चीज़ों को, वो भी देख लेते हैं। 69 ऑलमोस्ट हमारे कॉस्ट के आसपास चल रहा है। मैं यहाँ पर टाइमर भी लगा देता हूँ। 71, अब ऐसा तो नहीं है कि सबने अलग-अलग लेवल से बाय किया, सब, सब बाइंग किए जा रहे हैं तो उसको तो रॉकेट की तरह ऊपर जाना चाहिए। इफ आई एम मैनिपुलेटिंग, क्यों नहीं जा पा रहा है? इतनी बड़ी क्वांटिटी सेलिंग के लिए आ रही है यहाँ पर। ट्वेल्व नाइन तक देखेंगे ट्रेडर्स हम।
972, 973, ये तो फिर कॉस्ट पे आ गया। देखिए 66। एक बार हम लोग वॉल्यूम भी चेक कर लेते हैं। आई थिंक वॉल्यूम यहाँ पर आएगा। देखिए कहाँ है वॉल्यूम, आ रहा है वॉल्यूम? नहीं आ रहा है volume. So it's, it's a joke जो मैंने एक कल कमेंट में देखा कि किसी ने लिखा हुआ है कि आप मैनिपुलेट कर रहे हो। इट्स अ जोक। इतना बड़ा index and I have almost let's say 37,000 subscribers. 37,000 subscribers में से अगर मैं 10% भी लोग समझता हूँ कि वो बैंक निफ्टी में बाइंग करते हैं। देखिए 90% को मैं उनको पकड़ रहा हूँ जो ऑप्शंस बायर सेलर्स हैं, कोई इक्विटी में कर रहा है, किसी के पास कैपिटल छोटा है, कोई सिर्फ पेपर ट्रेड के हिसाब से कर रहा है। 90% वो रहेंगे, 10% जो टिप्स वाले हैं वो सोच रहे होंगे, उस हिसाब से लेवल पे बाय कर रहे होंगे। So there is no chance at all कि मेरा इसमें कोई क्रूअल इंटेंशन है। अब देखिए क्यों नहीं गया वो ऊपर, ब्रेकआउट तो है यहाँ पर, मैंने तो टेलीग्राम पे भी अपडेट किया है, क्यों नहीं जा रहा है वो ऊपर? क्या लॉजिक हो सकता है? नाउ डोंट टेल मी कि हाँ अब मेरे जो टेलीग्राम चैनल <laughs> वाले वो यहाँ पर सस्टेन करवा रहे हैं इसको, नो चांस एट ऑल। देखिए इसका ये लॉजिक सिंपल है, इसका ऐसा एंगल बना हुआ है, ठीक है। इसको अगर हम थोड़ा स्पेसिफिकली देखेंगे तो इसका ये एंगल बना हुआ है, उसका रिएक्शन अपसाइड के लिए आया हुआ है। So that is the logic कि वो ऊपर की तरफ ट्राई कर रहा है। और जैसे मैंने आपको बताया कि ये फोर्थ अटेम्प्ट होगा 23,000 को ब्रेक करने का। सो लेट्स सी, वेट करते हैं। ऑलमोस्ट देखिए 12:09 हो चुका है, ऑलमोस्ट 12:10 हो चुका है, अभी तक कोई कुछ खास मोमेंटम नहीं आए हुए है। मुझे अपडेट किए हुए 4 मिनट से ज़्यादा हो चुका है। सो स्टे ट्यून, मैं आपको अपडेट करता हूँ। 75 के आसपास आ चुके हैं हम, 75 पे आए हम लोग, अपना टारगेट भी सेट कर देते हैं। टारगेट हम लगाने वाले हैं 23,050, ये हमने अपना टारगेट भी लगा दिया। ऑलराइट, सो वेट करते हैं, मैं आपको अपडेट करता हूँ। फिर मैं सोच रहा हूँ कि एक बार ये लेवल्स जो है 80 का लेवल्स, देखिए ये जो रेजिस्टेंस लेवल है वो ब्रेक कर देता है तो मैं अपना स्टॉप लॉस यहाँ से थोड़ा ऊपर लेके आऊँगा, विच विल बी 920 के आसपास। करंटली 975, 972 के आसपास चल रहा है। 980 का वेट करते हैं, 980 ब्रेक हो जाता है तो अपना स्टॉप लॉस जो हमने 900 पे लगाया हुआ है उसको 920 या 915 के आसपास लेके आएंगे, रिस्क कम कर देंगे अपनी। 800 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है ट्रेडर। स्टे ट्यून, मैं आपको अपडेट करता हूँ। ट्रेडर्स ये सेकंड के अंदर ही आ चुका है 984, 988। So it's our job to trail over stop loss. ये हम अपना स्टॉप लॉस ट्रेल कर देंगे और I think 915 will be the perfect level.
यस, 9:15 को कर देते हैं। ये हमने मॉडिफाई कर दिया अपना 9:15। सो रिस्क है हमारे यहाँ पर ऑलमोस्ट अगर आप देखोगे तो 51 पॉइंट्स के आसपास 5100 की रिस्क है। उसके अगेंस्ट में हमने टारगेट लगाया हुआ है 34 एंड ये 84 पॉइंट्स का अपना टारगेट है। 8400 का प्रॉफिट होगा, लॉस होगा तो 5100 का लॉस होगा। ट्रेडर स्पॉट ने 23,000 लेवल को ब्रेक कर दिया है, तो यहाँ से अच्छी मोमेंटम आ सकती है। 22,990 के आसपास फ्यूचर चल रहा है हमारा, ये है लेवल और वॉल्यूम्स भी अच्छे दिख रहे हैं मुझे यहाँ पर। सो टारगेट 23,050 अचीवेबल हो सकता है। एक बार ये 23,000 देखिए इसने ब्रेक कर दिया है, 23,005, 10, 4,200। मैं वही सोच रहा था कि 23,015 20 को अगर ब्रेक कर देता है तो हम अपना स्टॉप लॉस को ट्रेल कर देंगे, बट लेट्स सी, वेट करते हैं। 3,500, 3,400 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। स्टे ट्यून ट्रेडर्स, मैं आपको अपडेट करता हूँ। टारगेट है हमारा 23,050 का, स्टॉप लॉस हमने 915 का लगाया। एक काम करते हैं, हम उसको भी मॉडिफाई कर देते हैं। स्टॉप लॉस को अभी क्योंकि उसने बहुत अच्छा लेवल ब्रेक किया हुआ है तो इतना ज़्यादा रिस्क लेने का कोई सेंस नहीं बनता है, तो हम अपना स्टॉप लॉस अभी ऑलमोस्ट ये आ चुका है आई गेस। कितना हाई लगा उसने, देखिए 49 का हाई लगाया उसने। 50 का टारगेट है अपना, 49 का हाई लगाया है। 33, 38, वेट करते हैं, पॉसिबिलिटीज़ हैं क्योंकि अगर 23 जो राउंड नंबर है वो ब्रेक होता है तो रफली 800 पॉइंट्स की मोमेंटम आती है अपसाइड में, और 23,100, 200 हम ये देख सकते हैं। 6,000 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है, 50 का टारगेट है हमारा। ये जो मोमेंटम आई है ट्रेडर्स, ये बहुत ट्रेडर्स के लिए जो ऊपर के लेवल्स पे 23,000 के लेवल्स पे बैठे होंगे स्टॉप लॉस लेके, उनके लिए बहुत शॉकिंग है ये। ऑलराइट, तो ये मोमेंटम को कैसा फिर जो सेलर्स थे वो भी बायर्स की तरह लाइक सपोर्ट करना स्टार्ट करते हैं। 40, 42, ऑलमोस्ट एक पॉइंट से अपना यहाँ पर टारगेट पेंडिंग है और ये टारगेट अपना अचीव हो चुका है। सबसे पहले हम इसको कैंसिल करेंगे और मैं टेलीग्राम पे भी अपडेट कर देता हूँ। सो ट्रेडर्स, मैंने अपडेट कर दिया टेलीग्राम के ऊपर। एक बार हम इसको भी रिफ्रेश कर देते हैं। बुक किया है 23,050 पे एंड हमने बुक किया है 8,305। कल 9,000 बोल दिया था मैंने गलती से 6,000 के बदले। अब मैसेजेस आ रहे हैं कि आपकी इतनी अच्छी एक्यूरेसी कैसे है। जब मैंने ट्रेड लिया, टेलीग्राम पे अपडेट करने जा रहा था, उससे पहले ही ट्रेडर्स मैंने आपको ये चीज़ बताया कि 4 अटेम्प्ट हो चुके हैं मार्केट के। ये आपको देखिए टिक भी यहाँ पर है, 1 2 3 and that was the fourth one. अब यहाँ पर प्रोबेबिलिटी क्या है आप सोचिए, ये लेवल्स पे जनरली लोग क्या करेंगे। और मार्केट ने ऐसा नहीं कि फोर्थ अटेम्प्ट पे डायरेक्टली ब्रेक कर दिया। यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, देखिए ये लेवल्स पे ऑलमोस्ट यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, देखिए क्या लेवल्स है 23,012 का। यहाँ पर आपको दिख रहा है एक बड़ी कैंडल, रेड कैंडल जो इनगल्फ कर रही है। इसका मतलब क्या है कि बॉस यहाँ पर अगेन शॉर्ट किया गया है, फोर्थ अटेम्प्ट पे अगेन शॉर्ट किया गया है। उसके बाद मैंने क्या देखा कि बॉस ये एक ट्रेंड लाइन, देखिए ये ब्रेकआउट है, ब्रेकआउट है 12 बजे का। मैंने कब ट्रेड लिया है यहाँ पर आपको दिखेगा बारह बज के एक मिनट पॉइंट छत्तीस। ऑब्वियसली यहाँ पर जो ब्रेकआउट हुआ है, ये जो ब्रेकआउट है उसके बाद ही मैं ट्रेड लूंगा, करेक्ट। ये लेवल्स पे कोई रिट्रेसमेंट का मैंने वेट नहीं किया क्योंकि यहाँ पर मुझे कोई चांस नहीं लेना था कि मैं इस अपॉर्चुनिटी को मिस करूँ। रिस्क कितनी रिस्क थी यहाँ पर आपको दिखेगा, देखिए ऑलमोस्ट हमने स्टार्टिंग में 900 का हमने रिस्क लिया था, 900 पे स्टॉप लॉस लगाया था, हमारे रेट से नीचे गया था जैसे ही, और टारगेट हमने ये लगाया। और 23,050 टारगेट कैसे लगाया एग्जैक्टली वहां से वो घूम के आ रहा है, क्या ये मैजिक है? एब्सोल्युटली नो। अगर आप हिस्ट्री उठा के देखो, जब भी कोई राउंड नंबर ब्रेक होता है, मार्केट उसको ब्रेक करता है, तो 70-80 पॉइंट्स मोमेंटम आती है। तो उस हिसाब से मैंने रिस्क कम लेके 50 पॉइंट्स का टारगेट लगाया, 23,000 का राउंड नंबर है, 50 पॉइंट्स मैंने जोड़ दिया, 23,050 पे मैंने टारगेट लगा दिया। कोई मैजिकल चीज काम नहीं करती है ट्रेडर्स मार्केट पे, थोड़ा कॉमन सेंस, ब्रेकआउट तो 10 बनते हैं। आपको जब ट्रेड करना है आपके पास एक वैलिड रीजन होना चाहिए। Consider this trading as an business, okay. एक कोई एक्यूरेसी वैक्यूरेसी की बात लाइक मैं कंसीडर भी नहीं करता हूँ अपने ट्रेडिंग में कि मेरी एक्यूरेसी इतनी अच्छी है, मुझे क्वांटिटी बड़ी रखनी चाहिए, नहीं। I am a trader with a discipline rules. अगर मेरे को समझ में आ रहा है यहाँ पर ब्रेकआउट बन रहा है, अच्छा खासा लग रहा है मुझे कि जा सकता है, मेरे माइंड में क्लियर है कि चौथा अटेम्प्ट होने वाला है अभी मार्केट में, तो क्यों ना मैं ट्रेड करूं। रिस्क मैंने कुछ हाई फाई ली नहीं, आपके सामने ही मैंने स्टॉप लॉस लगाया, 67 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस था, ये आपके सामने ऑर्डर मैंने कैंसिल किया हुआ है, करेक्ट। उसको ट्रेड कर, ट्रेल करते करते 915 पे हम लोग लेके आए थे। उसके बाद 23,000 20 30 पे भी आया था, तो मैं सोच रहा था ट्रेल करूं, बट मुझे इतना कंफर्म था जरूरत नहीं पड़ेगी और जरूरत नहीं पड़ी, राइट। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो अराउंड देखिए 70 पॉइंट्स का इसने हाई लगाया, मतलब 23,070 का, 23,000 का जो राउंड नंबर था उसको ब्रेक किया, 70 पॉइंट्स अप मूव उसने दिखाया। So that's how a simple thing works. ये कोई एक्सपीरियंस वगैरह नहीं, कुछ कॉमन सेंस भी मार्केट के अंदर काम आती है। ब्रेकआउट ब्रेकडाउन पे काम करो, बट थोड़ा सा लॉजिकल समझना सीखो मार्केट को कि लॉजिकल के हिसाब से कैसे काम करना चाहिए। पुराने वीडियोस उठा के देखो, हर बार मैं आपको यही समझा रहा हूँ, सिर्फ और सिर्फ एक सिस्टम के ऊपर बैठ के काम मत करो, कुछ 3-4 कलेक्ट करो पॉइंट्स, यहाँ पर वैलिड रीजंस होने चाहिए, उस हिसाब से आपको यहाँ पर ट्रेड करना चाहिए। मेरे पास दो वैलिड रीजंस थे यहाँ पर ट्रेड करने के, एक तो ब्रेकआउट हो गया, दूसरा यहाँ पर मैं देख रहा हूँ कि that was the fourth try जब मार्केट जो हाई प्रोबेबिलिटी है कि वो ब्रेक कर देगा। सो आई होप कंसेप्ट और चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी और मुझे कमेंट्स में लिख के बताना क्या मैं कल से आपको जो व्यू पॉइंट मैं बता रहा हूँ आपको कि I am on buy side, exact level नहीं बता रहा हूँ, कुछ मुझे मैनिपुलेशन करने का मेरा मकसद नहीं है। कमेंट्स में लिख के बताना इफ़ यू वांट दैट कि मैं कंटिन्यू रखूँ, नहीं चाहिए तो वो भी लिख दो, no sir no need, we don't want these things, ठीक है। कमेंट्स में ज़रूर लिख के बताना। चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। वीडियो अच्छा लगा, कंसेप्ट अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर दो ट्रेडर्स, लाइक्स बहुत कम हो चुके हैं। Thanks for watching, will see you in the next video.